विष्विद्ध रख्मान एरहीम असलाम अलेकुम। अब बैसन का हलवा, के लिए दो कप जेए दो पेली जाए के बैसन, इसको नहीं आप शांद के, इसके एक पेली या बटर ले ले या देसी घी ले ले या दी पेली बदाम, यह फूल मखाना है यह चारे मगज है और यह गुंदे है एक छोटा चमद जो वह अलाइची पॉड़र और एक बड़ा चमद टेबल स्मून वा सौंफ का एक पहली चीनी यह गुंद और इनको पहले घी में फ्राइ कर लेंगे फिर बाकी चीज़े बनाना शुरू करेंगे गीरम जाए तर कोड़ने गीरम जाए है फिर इसमें फोनय डालेंगे जाए घी के निदा वीट, जाए रफ्राइए खीजाने पॉड़र गीऑ जाए बिस गीड़ने 3-8 जाए फ्राइए जाए जाए पॉड़र शुश्रीगार उर्सक्र पीकर शुदार रखाओं और फ्राइ करके थोड़ा सब फूल दें तो निकाल में करा जी चूल निया याफ झालम करता in पूल रड़ायों कु beach ज़ two कब पलिए्यों पॉम्ल्या डिसके लिगारें अब यस नुद्धा निए बिटे लिगा लगारें अबेत्रम्ट्मून हाने जाने में अल्याट दे लगें यह पूल देंगे तो फिर इनको निकाल देंगे निकाल के इनको और बदाम जाएंगे थोड़े से पीस लेंगे फिर इनको शामिल करेंगे इसको निकाल भूल यह पूलाते हैं इसपे डाएंगे अची हैं जाने को ज़ते हैं यह अधर में जाएंगे अनीकाल कालर भी जाएंगे शिवडिक सबपाकी शाट कमआएंगे इनोड ए अचानी पार शुब बाकी घूज निए इसके आफ दियो टीज कि अचानी में एक शुब्र सुब्ली किया है जाइब निए गूल है कि यह कर देख से सब्सक्राइब बूले कुछा देखिए तो अचर्ण के अचानी है अगर आपको बसंतर तो वर्ट हो अजब अब्सराइब, एक जाने की जाने पर ने सीए जाने कें लिए वह से ऊधिने, कई लोग बादम जम घी में पर आपीश थे अपको अप्सान थे आपको अगर आपको अप्सानद तो फ्राइ कर ले मैं वैसे यए एसे ड्राई वी जा ह बेसन में खुश्बू हाने लग जब भूने की तो समझे कि आपका भून गया बेसन फोड़ा सा टाइम लगता है फोड़ा से इसको फाद चलाना पड़ता कि यह नीचे लगना जाए जब तक यह भूनते हैं पांच से साथ मिनट तक इसको भूने अब इसको नजर आ रहा हुगा और इसको फुश्बू ही बड़ी अच्छी आने लग गई भून गया वेच्छी इसका कलर भी छोड़ा से ब्राउन से शेड़ में आना शुरू हो गया अब इसमें लाइकी बाड़ डाल दोगे इसको बूनने का इवाब है यह जल ना जल भास बूलेंगा जलिए बखियादे जो ओपर डालने के काम आ लेके बदाम और चारे मगज़ निपीस करिखें तरहें अब ये गूल दें एक फूल महान है और ये सौंप अब इसको अच्छी सरा मिक्स कर लेंगे लेसर में चीनी आपने तब डाली जब आपने तूला बंगर देना चीनी जब पानी छोड़ करती है उससे पर ये आपके हाद मेरी आएगा वेसर काफी देर तक गरम रहता है इसली चूला बंगर करके फिर आपने चीनी डाली तब इन तीजों को मिक्स कर लें कर लें अब इसका हम चूला बंगर करके वेसर को फिर इसमे हम चीनी डालें कर लें तो चूले से इस सईट पर करें इसमें चीनी डालके स्पची जाने इस तरह बेस अलवे वो देर से ठंडा होता है इसकी अपनी गर्मायव मेरी इसकी चीनी मिक्स हो जाएगी अगर आपके रफास मोटी वाली चीन है तो इसको पीस लें, पाउडर बना लें तो बसके एक ट्रेले ले इसको छड़ा साग्रीस कर लें ताकि आपको टुकडिया निकालते वे जब इसको कट करेंगे तो पर वही दिली निकला है अब जो त्यार वेता नहीं इसमें डालते हैं ड्राइफ्रूट आप और चाहेंगा और डाल सकते हैं अब इसको अच्छी तरह होगे इसको ठंडा हो लेंदे इसको तीरह होगे इसको ठंडा हो लेंदे इसको 3-4 हंडे लगेंगे ठंडे होने में तोड़ा सा बार बढ़ा लेने तो रूम टम प्रिजर पर आज़े तो पर इसको फ्रिज में रख लें दो तीम हंडे के इसको ठंडे हो जाए कर दणा जाए ठंडे हो अजय के को बार लेंदे हो जब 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 तो छाएं में दिखाती हुआ अगाट लेंगे जब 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 तरह के में दिखाती हो आग मिसमिल्यारम्मानि नहीं जब जंड इसको तोड मैं अपडेब शोड़ा, देड एक बढ़ान होगी, आपेफियों कर दोल कि असलिके टाइब नेगे रख्टोच के सब्सक्राइब करारे बनागे मोद्स में अपड़ा, आप फिरेजमे के नीज काटने में असानी हो जाए अज़ जब जम जब जब पर नहीं कटता है, मुश्किल होती है जोड़ी पटने हमाइब किसी भी चमल की मदर से इसके स्लाइस निकाल ले यह देखिए, स्लाइस के निकल है दुरूर बनाईएगा और इंशाला दुआयों में आज याद रखिएगा कर दो में यह दुआ है जयादाया बनाईएगा झाल, कर दो चपादा है, यह दुरूरूरूरू